इस तरह के लिए कितने लाफदायक से धोंगे और कितने नुकसांदायक आज के इस सेशन में मैं चाचा करूँगा आज मैं आपका अपने सेशन में वेलकम करता हूँ आज मैं बात करूँगा जितने भी HBAC के कोर्स क्या है HBAC का कोर्स आज पूरी दुनिया में काफी फेमस है काफी डिमांड में है और इसकी जॉब भी हर जगा अविलेबल है जैसे जैसे वर्क बढ़ रहा है जैसे जैसे काम करने के तरीके बढ़ रहा है इसमें जॉब की बढ़ती जा रहे है तो यदि आपने हाई स्कूल या इंटर्मेडियर की पढ़ाई कंप्लीट कर लिया है और आप चाहते हैं कि मुझे कोर्स कर ना है या एसी डिप्लोमा कोर्स करना है या डिफ्रीजर का पोर्स करना है जो भी कोर्स करना चाहते हैं तो यह बीडियो आप्वेष्टिन जबाब देगा और आप समझ पाएंगे कि वास्ताव में मुझे ये पोर्स करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो डियर स्टुडेंट अगर मैं बात करो कि अगर इस वीडियो पर अब तक आप हैं तो दो ही लोग हो सकते हैं या तो आप कोई ट्रेनिंग इंतिचूट चलाते हैं तो बैच बेकिंग के लिए आप मेरे इस वीडियो को सुन रहे हैं या तो आप कोई स्टुडेंट्स हैं तो आप मुझे सुन रहे हैं तो especially यह मेरा जो वीडियो है, students के regarding है, students को dedicated है. तो dear students, अगर आप year condition का से सम्मंधित कोई काम सीख लेते हैं, डिप्लोमा ले लेते हैं, तो आपको बहुत फाइदे मिलने माले हैं. पहला फाइदा होगा कि आप क्या आपके पास जो पैसे का आभाव है, तो पैसे का आभाव बिल्कुल समाप्त हो जाएदे. दूसरा फाइदा होगा कि आपको इंडिया में काम करने के साथ सा, बाहर के देशों में भी आपको काम करने का मौका मिलेगा. एक अच्छी salary आप पासकते हैं इंडिया में और गल्फ देशों में. वज़ा क्या है? यहां गर्मी बहुत जादा पढ़ती है. अब देखो HBAC का काम हुआ, एर कंडिशन का काम हुआ, डिफ्रीजिंग का काम हुआ, यह रेफ्रिजरिशन का काम हुआ, इनका इस्तमाल कहा होगा? इनका इस्तमाल वहीं होता है, जहां का प्रदेश जहां का इस्टेट जहां का रीजन गर्म है तो गर्म अगर अस्थान की बात करें गर्म देश कौन-कौन से हैं जिनकी जलवाई गर्म है जहां पे गर्मी बहुत जादा पढ़ती है तो वहां पे इस कोर्स को करने के बाद अगर आप जाते हैं तो आपको एक नहीं, हजारों की संख्या में जॉब मिलता है, अविलेबल है, और वो भी एक अच्छी सालने के साथ, तो अगर मैं बात करूँ, high school और intermediate करने के पास, अगर यह सी डिप्लोमा कोर्स करते हैं, तो इसका फ्यूचर कैसा रहेगा, तो इसका जवाब होगा, इसका फ्यूचर बहुत ही best होता है, कोर्स करने में कितना वक्त लग जाता है, तो यह आपके सीखने के ऊपर depend करता है, कोर्स आप एक महिने में भी complete कर सकते हैं, तीन महिने में भी complete कर सकते हैं, छे महिने में भी complete कर सकते हैं, एक साल में भी complete कर सकते हैं, दो साल में भी complete कर सकते हैं, इस दु वोड़ा वक्त लगता है वहां दीरे-दीरे सीखते हैं तो यह आप के सीखने के उपर डिपेंड करता है इस समय में बात करो तो दो तरह के मोड में कोर्स आपको मिल जाते हैं एक नार्मल मोड में जाता है और एक fast track mode में मिल जाता है अगर आप के पास पूरा भर्पूर टाइम है और आप चाथे कि नहीं मुझे धीर हैं और एक-एक points को सीखें तीन महिना लगे, छे महिना लगे या एक साल लगे आपको उस चीज को सीखें एक अच्छी salary पाना है year condition में या HBAC में कहलो अगर group के रूप में बात करो तो अगर इसमें एक अच्छी salary पाना है तो आपको हर एक चीज को सीखना होगा क्योंकि काम कभी भी आपको माफ नहीं करता है अब मैं बात कर लेता हूँ कि इसमें खर्च कितना आ जाता है तो इस course को करने में आपके जो खर्च आते हैं या regular mode में जाए सब में लगबर यही फीस आपके रहती है फीस कभी भी चेंज नहीं होता फीस कभी भी इसके जो course है वो उसका syllabus भी चेंज नहीं होता ठीक है अब इस सवाल यह उठता है कि इस course को हम कहां से करें तो course को करने के लिए आप जहां भी है जैसे भी है वहां से रह कर आप course कर सकते हैं लेकिन मैं आपको सलाह दूँगा कि अगर आप SST Institute से course करते हैं तो आपके लिए काफी benefit होगा आपको काफी फाइदे मन सावित होगा यह college वज़ा क्या है अब आपके जहन में question उठेगा कि सर SST क्यों मैं तो इस समय है थराबाद से हूँ मैं तो साउच से हूँ मैं तो इस समय वेस्ट बंगाल से हूँ मैं तो उडिशा से हूँ तो क्यों SST Institute में ही जाओ क्यों नहां क्या हमारे जीले में college नहीं है कि जाहिर सी बात है लाजमी है question पूछना तो basic course है आपकी हर एक बात सही है आपने जो कहा बिल्कुल सही है लेकिन मैं आप से कहना चाहता हूँ मैं आप से पूछना चाहता हूँ क्या वह training college क्या वह जो भी training institute है training college है वो lifetime आपको update करने की guarantee देता है आपको अपडेट रखेगा क्या वह आपको जाप placement का support करेगा क्या आपको गल्फ का बीजा दिलवाएगा क्या वह आपको work permit दिलवाएगा क्या आपको वह job के लिए interview के लिए preparation कराएगा क्या वह job support देगा क्या वह lifetime work साब की training के लिए वह provide करेगा अगर ये सारी बात ये वर्क करता है तो निश्चित रूप से आपको एक पर ज़रूप कंसिडर करना चाहिए लेकिन यहाँ पर एक बात और में बता दो एसेस्टे इंटिचूट सन 1997 से चल रहा है लेकिन आज कुछ ऐसे लोग भी है जो एसेस्टे इंटिचूट की बातों को सुन कर उसकी बातों को काफी करने का काम करते हैं और यहाँ बात करके बच्चों को गुमराग करने का काम करते हैं एसेस्ट इंटिचूट इंडिया में 1997 से वर्क कर रहा है और आज पूरी दुनिया में एसेस्ट इन वर्क कर रहे हैं क्योंकि lifetime support आपको मिल जाता है एक अच्छी study मिल जाती है एक अच्छी study of quality मिल जाती है और बरतमान समय में जिस तरीके की पढ़ाई चाहिए वो सारी सब्सक्राइब करना आपके लिए समझाता होगा और बुद्धिमानी का काम होगा अगर आपको अच्छी चीज मिलेगी तो आपको बेसक आपको पैसे देने पड़ेंगे और बहुत से ऐसे ट्रेनिंग इंटिचूट है जो आपको वादा तो करते हैं लेकिन आपकी ट्रेन लगिन नहीं देते कूरे भारत में क्य다 एक सेटी एक ऐसा ट्रेनिंग इंटिचूट है जहां पे आप सर्टिफिकेट मैंच नहीं कर सकते यहां पर आपको पढ़ना होगा स्वेश्ट को पास करना होगा और पास होने के बाद ही आपको डिप्लोमां मिलता है तो जरत सोच में एक जगह मिल रही है एक ही छट के नीचे मिल रही है तो कि निश्चत रूप से हमें एक साल का समय लाइफ के लिए दे रहे हैं आप पूरी लाइफ में लाइफ को दे रहे हो शीखने सीखने के लिए दे रहे वागा और आप महिनत कर रहे हो यही आपका सीखा हुआ काम आपको पैसा दिलाएगा अच्छी कंपणी में ले जाएगा देश विदेश की कंपणियां आपका दर्वाजा नौक करेंगी और एक अच्छी सालरी पर आपको लिए जाएंगे कब जब आपके अंदर काविलियत होगी जब क्या आपके अंदर हुनर होगा जब आपके अंदर वो सारी बाती लेकिन ज़रा सोचिए कि अगर कोज करने के कि बाद भी कहीं से आपने मैनेज कर लिया और फटा फट चुट्कियों में सर्टिफिकेट की विवस्ता कर लिया तो मैं आप से कहता हूं कि इंटर्व्यू जब देने जाएंगे वह क्लाइंट तुरंत आपको पहचान जाएगा आपका सेलेक्शन नील करेगा और बड़े ही मैं प्यार से कहेगा कि सर्ण मैं आपको मेल से बता दूंगा कि आपका सेलेक्शन हो गया है लेकिन सन कि लिए आप किसी स्वास रखता है कि यदि आपके पढ़ाई किया है तो आप इंटरव्यू दीजिए अगर आपने पढ़ाई किया, interview दीए, दोबार दीए, एक company में दीए, दो company में दीए, interview कहा हो रहा है, वो मैं बताऊंगा, कैसे हो रहा है, कहा हो रहा है, क्या question पूछे जाएंगे, यह सारी बात मैं बताऊंगा आपको, हर एक चीज की preparation कराएंगे, super hundred का आपका preparation होता है, जि सोचिए जड़ां फर्च किजिए कोन इसी कमपनी है जो आपको जॉडप पर नहीं रखेंगे को इसी कमपनी है जो आपको अच्छी सालरे नहीं देगे बीक यसा जॉडब मिलेगी और यह आपको जोड़ेगा आपको free job भी मिलेगा और ऐसा नहीं कि ये बात में आज आप से कह रहा हूं इसके पहले भी cycle student ऐसे हैं जिनको company उने free वीजा दिया है उनसे एक पैसा भी नहीं लिया work permit दिया हर चीज दिया और वह बच्चे आज देश विदेशों में काम कर रहे हैं किस कैसे काम कर रहे तो अ और उस client ने बोला किसी को पैसे नहीं देना है किसी को पैसे नहीं देना डायरेक्ट मुझसे काल करना वीजा में भीजूंगा work permit में देजूंगा टिकट में भीजूंगा हाँ जाहज का टिकट में भीजूंगा इस तारिस्ट कु दाएं सिर्फ SST इंटिटाइं बाकि कई नहीं मिल सकती है बाकि फैसला आपके हाथ में और आपको किया करना है क्या नहीं करना क्योंकि आप पूरी तरब से सुटंत्र हैं फिर भी मैं इस के साथ सुभकामना के साथ मैं इजाजत चाहता हूं नेक्स वीडियो में हाजर होगे आप एक बेहतर काम करें बेहतर जाब मिलें विसीव ओल दबैर थाइंक्यी फर वाचिंग थाइंक्यी फर वागिंग